हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal chapter 13 time and work exercise 13A के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। बच्चों class 8 के हमने चैप्टर्स 18 तक की सभी वीडियो अपलोड कर दी गई हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से देख सकते हैं। बच्चों Exercise 13A question 1 है, Rajan can do a piece of work in 24 days while Amit can do it in 30 days. In how many days can they complete it if they work together? अब बच्चों यहाँ पर क्या बोला गया है कि जो राजन है उसने किसी काम को करने में 24 डेज लिए, ठीक है। It means time taken, time taken by Rajan, by Rajan for a piece of work, ठीक है। तो कितने लिए? 24 डेज लिए। और time taken by Amit for a piece of work कितने दिन में? 30 डेज में, ठीक है। अब हमने क्या निकालना है, एक दिन का काम निकालना है, ठीक है। जब भी हमने इस तरह से हमारे पास, क्योंकि हमारे पास क्या है अलग अलग डेज हैं, तो हम एक दिन का निकालेंगे तो हम दोनों का निकाल सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम देख लेंगे कि कितने टाइम उनको लगा है, ठीक है बच्चों। तो पहले ये समझो कि ये हम एक दिन का काम कैसे निकालते हैं, ठीक है। आपके टीचर ने बताया होगा कि आपने सीधा ये लिख देना है work done by Rajan in one day, ठीक है बच्चों। तो कितना आ जाएगा, one upon twenty four work, ठीक है। अब बच्चों देखो इतना वर्क वो कहता है वन डे में करता है। अब ये कैसे आया बच्चों, जब भी हमने क्या करना है, ये जो काम है ये एक ही काम है, ठीक है। तो हमने इस काम को डिवाइड कर दिया है। जैसे, अ, फर्स्ट डे में किया one upon twenty four, second day में टू अपॉन ट्वेंटी फोर, इसी तरह थर्ड डे में three upon twenty four, tenth day में टेन अपॉन ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी डे में ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर डे में ट्वेंटी फोर अपॉन ट्वेंटी फोर। जब हम इसको काटेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वन वर्क आ जाएगा, ठीक है। मतलब कि एक काम कंप्लीट आ जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह ये हमारा वन पॉइंट ट्वेंटी फोर वर्क आ गया राजन का, राइट। आई होप ये क्लियर हो गया होगा आपका। अब आप यहाँ पर डायरेक्ट भी लिख सकते हैं कि work done by Rajan in one day one point twenty four. अब हम लिखेंगे work done by Amit in one day. अब ये कितना है, थर्टी डेज था, तो इसको हम फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख दें वन अपॉइंट थर्टी, ठीक है। अब ये पता चल गया आपको ये वन अपॉइंट थर्टी किस तरह से आया कि फर्स्ट डे वन अपॉइंट थर्टी, इसी तरह थर्टी डे में क्या हो गया थर्टी अपॉइंट थर्टी, तो वन, वन भी जो वर्क है वो कंप्लीट हो गया, तो इसलिए ये हमारा वन डे का काम आ गया, ठीक है। अब उसमें क्या पूछा गया है कि how many days can they complete if they work together. पहले तो हम निकालते हैं वन डे का वर्क कितना आया, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे work done, work done by both, ठीक है, इन वन डे। हमारे पास वन डे का वर्क है, तो क्या है one upon twenty four plus one upon thirty. अब जो इनका हम एलसीएम लेंगे तो एलसीएम जैसे आप लेते हैं रफ में वैसे ले सकते हैं, अगर आप डायरेक्ट कर सकते हो तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं। तो किस पे जाएगा ये, सिक्स पे चला जाएगा, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, आगे किसी पे नहीं जा रहा, तो बस हम सीधा ले लेंगे फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी मल्टीप्लाई सिक्स कितना आ गया वन हंड्रेड ट्वेंटी, इनका एलसीएम आ गया वन हंड्रेड ट्वेंटी। ट्वेंटी फोर को अगर फाइव से आप डिवाइड करते, मल्टीप्लाई करते हो तो वन हंड्रेड ट्वेंटी आएगा, ठीक है ना। वन हंड्रेड ट्वेंटी को हम ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे, यहाँ पर जो आया फाइव आया, फाइव को हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे। इसी तरह थर्टी को हमने वन हंड्रेड ट्वेंटी को थर्टी से डिवाइड किया तो फोर आया, और फोर से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पर फोर आ गया, ठीक है। तो हमारे पास कितना आ गया बच्चों, nine upon one hundred twenty. अब थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो हमारे पास कितना आ गया थ्री अपॉन फोर्टी आ गया, ठीक है। तो अब ये क्या आ गया कि work done by both in one day three upon forty. हमने निकालना है कि how many days both has taken. अब बच्चों हम यहाँ पर लिखेंगे time taken by both, time taken by both, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, फोर्टी अपॉन थ्री डेज, ठीक है। अब बच्चों ये कैसे आया, इस चीज़ को समझो। देखो हमने ये एक काम को निकाला था, ठीक है। इस चीज़ को मैं आपको समझाती हूँ, एक मिनट, ठीक है। ये मैं आपको क्लियर करना चाहती हूँ। आपको ये यहाँ पर जब ये क्वेश्चंस कर रहे होंगे ना तो आपको पता है यहाँ पर हमने क्या करना है, इसको उल्टा लिख देना है, पर ये क्यों लिखा हमने, इस चीज़ को क्लियर करो, ठीक है। तो time taken by both forty upon three days, तो ये कैसे आया? देखो बच्चों, जो ये था ना, ये जो था, ये वन डे में जो काम किया, जैसे थ्री अपॉन फोर्टी वर्क जो किया उसने, उन दोनों ने वन डे में किया, ठीक है। थ्री अपॉन फोर्टी वर्क उन्होंने वन डे में किया। अब हमने क्या करना है बच्चों, वर्क को क्या करना है, वन बनाना है, क्योंकि जैसे देखो one upon twenty four days था तो हमने क्या किया, twenty four upon twenty four तो वन आ जाता था ना, तो हम क्या करेंगे, इसको वन बनाने के लिए क्या करेंगे, इसको रेसिप्रोकल कर देंगे, उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। थ्री अपॉन फोर्टी इंटू फोर्टी अपॉन थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब यही हम क्या करेंगे, सेम इधर करेंगे, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, वन को फोर्टी अपॉन थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पर भी हमने मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर भी हमने मल्टीप्लाई किया, तो थ्री से थ्री कट गया, फोर्टी से फोर्टी कट गया, तो वन वर्क कितने हो गया, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, फोर्टी अपॉन थ्री डेज आ गया, ठीक है बच्चों। इस तरह ये आया है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको पता है हम यहाँ पर क्या है, इसको रेसिप्रोकल कर देंगे तो ये हमारा आंसर आ गया। पर हमें ये कैसे आया ये आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है। मैं आगे भी इस चीज़ को क्लियर करूँगी, अगर आपको नहीं समझ आया तो दोबारा से वीडियो देखो, आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको ये क्लियर हो जाएगा, मैं आगे भी ये आपको क्लियर करूँगी, ठीक है बच्चों। फोर्टी अपॉन थ्री डेज आ गया। अब हम इसको क्या करते हैं, इनका वो ले लेते हैं, क्या बोलते हैं, डिवाइड कर देते हैं। फोर्टी को हम थ्री से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, फोर में से थ्री लेस गया वन, टेन आ गया यहाँ पर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो वन आ गया, तो कितना आ गया, thirteen whole one upon three days आ गया, <clears throat> ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं फोर्टी अपॉन थ्री है, तो यहाँ पर लिख देंगे thirty whole one upon three days. तो आंसर में लिखेंगे, तो आंसर में कैसे लिखेंगे, थोड़ा सा अच्छा लिखेंगे, they they finish, they both will finish, है ना, both will finish work, a piece of work, a piece of work in thirteen whole one upon three days. ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चन वन था। अब हम करते हैं क्वेश्चन टू। अगर आपको क्वेश्चन वन क्लियर नहीं हुआ तो क्वेश्चन टू क्लियर हो जाएगा, अगर फिर भी नहीं क्लियर तो आप दोबारा वीडियो देखो, आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे जैसे हम क्वेश्चन करते जाएंगे आपको ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। Ravi can do a piece of work in fifteen hours while Raman can do it in twelve hours. How long will both take to do it working together. अब बच्चों यहाँ पर क्या है, जो यहाँ पर लिखते हैं पहले जो लिखा हुआ है, ये मैं आपको समझाने के लिए, आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है ना। थोड़ा सा मैं आपको क्लियर कर दूं तब आपको मतलब कि आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, ऐसे कुछ नहीं, कोई बात नहीं है। Time taken by Ravi for a piece of work, piece of work कितना था, फिफ्टीन आवर, ठीक है। और time taken by Raman, Raman है, Raman for a piece of work कितना है, ट्वेल्व आवर्स, ठीक है। अब हम पहले वन आवर का निकालेंगे। अब यहाँ पर लिखेंगे हम वर्क डन, आप ये यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको ये क्लियर करने के लिए आपको यहाँ से ये मैंने लिखा है यहाँ पर, तो work done by Ravi in one hour, आवर, ठीक है। अब बच्चों देखो, रवि के पास कोई काम था, उसने एक काम को कितने टाइम लिया, फिफ्टीन, एक वर्क को, एक वर्क को कंप्लीट करने में उसने फिफ्टीन आवर्स लिए, ठीक है। तो हमने क्या निकालना है, वन आवर का वर्क निकालना है, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं फिफ्टीन आवर में एक काम को रवि ने किया। अब हमने वन आवर का निकालना है तो हम क्या करेंगे, वन अपॉन फिफ्टीन कर देंगे, ठीक है। अब ये फिफ्टीन समझो, वन आवर में one upon fifteen, second hour में टू अपॉन फिफ्टीन, उसी तरह थर्ड आवर में three upon fifteen, ten hour में टेन अपॉन फिफ्टीन और फिफ्टीन आवर में फिफ्टीन अपॉन फिफ्टीन। इसको काट दे तो हमारे पास वन आवर आ गया, वन वर्क आ गया, सॉरी वन वर्क आ गया ना, ठीक है। तो ये वन वर्क उसने फिफ्टीन आवर में किया। अब वन आवर के लिए निकालने के लिए इसको हमने वन अपॉन फिफ्टीन कर देते हैं, ठीक है। जैसे आपको बताया गया ना कि हम भी इसको हमने वन अपॉन फिफ्टीन कर देना है, फ्रैक्शन की फॉर्म में कर देना है, तो इसलिए ये, इसलिए हम इसको करते हैं, मतलब वन अपॉन फिफ्टीन वर्क जो है उसने वन आवर में किया। उसी तरह work done by Rajan in one hour, ठीक है बच्चों। अब इसी तरह ये क्या हो गया, वन अपॉन ट्वेल्व आ गया, ठीक है। समझ आया, मतलब कि वन वर्क राजन ने ट्वेल्व आवर्स में किया, ठीक है। अब हमने क्या निकालना है कि हमने वन उसका निकालना है, ठीक है। तो इट मीन्स ट्वेल्व आवर में वन वर्क किया, ठीक है, और तो फिर वन आवर में कितना हो जाएगा, वन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। अब ये वर्क है, सेकेंड आवर में टू अपॉन ट्वेल्व किया, थ्री अपॉन आवर में three upon twelve, ten hour में ten upon twelve, twelve hour में ट्वेल्व अपॉन ट्वेल्व, तो इसको काट के हमारे पास वन वर्क आ गया, ठीक है ना, जो ये है हमारे पास। इसी तरह ये हमारे पास वन अपॉन ट्वेल्व आया है, ठीक है। अब हमने क्या निकालना है कि both taken, how long will both by both, ठीक है, work done by both, work पहले हम एक का निकालेंगे, work done by both in one hour, ठीक है बच्चों। तो कितना है, one upon fifteen plus one upon twelve, LCM ले लेते हैं, रफ में एलसीएम लेना है आपने, थ्री पे जाएगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, आई थिंक आगे किसी पे नहीं जा रहा, तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री ज़ा सिक्सटी, तो इसका एलसीएम क्या आ गया, सिक्सटी आ गया। <clears throat> फिफ्टीन के टेबल में सिक्सटी या फोर से जाता है, ठीक है, फोर वन ज़ा फोर, और ट्वेल्व के टेबल में सिक्सटी फाइव पे जाएगा, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी होता है, फाइव वन ज़ा फाइव, तो हमारे पास कितना है, नाइन अपॉन सिक्सटी आया। इसको काटेंगे तो थ्री के टेबल कर जाए, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो कितना आ गया, थ्री अपॉन ट्वेंटी आ गया, ठीक है। तो वन आवर में उन्होंने किया थ्री अपॉन ट्वेंटी वर्क किया। तो अब हम क्या करते हैं, टाइम, तो हम यहाँ पर लिखेंगे time taken by both, time taken by both, तो हमने क्या किया, इसका ट्वेंटी अपॉन थ्री कर दिया, ठीक है। अब बच्चों इसको हमने क्यों किया, अब ये चीज़ समझो ना, देखो उन्होंने वन आवर में काम किया, बोथ ने one hour, work done by both है ना, वर्क डन, इसको क्लियर करो, by both in one hour, ठीक है। कितना आया हमारे पास, three upon twenty, three upon twenty आया हमारे पास, ठीक है, वन आवर का। तो अब बच्चों हमने क्या करना है, हमने जो ये वर्क है इसको कंप्लीट, क्योंकि हमने पूरे काम को बताना है, हमने ये हमारे पास क्या आ गया थ्री अपॉन ट्वेंटी वर्क जो है done by both in one hour, ठीक है। तो अब हमने क्या करना है, इस वर्क को एक वर्क बनाना है, क्योंकि हमने अभी वन आवर का निकाला था कि वन आवर में कितना वर्क दोनों कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने इसको एक बनाना है, तो हम क्या करेंगे, इसको एक बनाने के लिए इसको ट्वेंटी अपॉन थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, three upon twenty multiply twenty upon three. तो ये अब यहाँ पर हमने ट्वेंटी अपॉन थ्री से मल्टीप्लाई किया है, तो यहाँ पर भी हमें वन को ट्वेंटी अपॉन थ्री से मल्टीप्लाई करना है, तो थ्री थ्री से कट गया, ट्वेंटी ट्वेंटी से कट गया, तो हमारे पास यहाँ पर आ गया ट्वेंटी अपॉन थ्री। तो यहाँ पर लिखेंगे वन वर्क, ठीक है, डन बाय बोथ, ठीक है, by both in twenty upon three hours, ठीक है बच्चों। इसी तरह ये हमारे पास जो है इक्वेशन बनती है। अब आपको ये पता भी होना चाहिए ना कि इसके पीछे लॉजिक क्या है, कि हमने क्यों इसको रेसिप्रोकल कर दिया, इसलिए इसको हमने रेसिप्रोकल किया, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पर टाइम टेकन बाय बोथ कितना है, ट्वेंटी अपॉन थ्री डेज आ गया। अब हम इसको यहाँ तक भी ठीक है, अब हम इसका एलसीएम, हमें पता है कि हम भी फ्रैक्शन में जा सकते हैं, क्योंकि ऊपर वाला जो है न्यूमरेटर बड़ा डिजिट है, तो ट्वेंटी से करेंगे तो थ्री सिक्स एटीन, तो हमारे पास कितना आ गया six whole two upon three days आ गया, ठीक है। अब बच्चों जैसे हमारा आंसर क्या है, पीछे दिया गया है सिक्स आवर फोर्टी मिनट्स, तो सिक्स आवर आ गया, पर हमारे पास ये है, ये टू अपॉन थ्री डेज है, तो हम टू अपॉन थ्री को क्या करेंगे, सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारे पास कितना आ गया, सिक्स आवर्स आ गया, और टू अपॉन थ्री को सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टू ज़ा सिक्स, ट्वेंटी आ गया, तो ट्वेंटी को टू से मल्टीप्लाई किया तो ये हमारे पास मिनट आ जाएंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ गया, six hour, six hour two को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई फोर्टी मिनट्स आ गए, ठीक है। आई होप ये क्वेश्चन टू आपको क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पर लिख भी सकते हो, आंसर में हम क्या लिखेंगे, time taken by both, time taken by both is six hours forty minutes, ठीक है बच्चों। इस वीडियो में हम क्वेश्चन वन और टू को ही सॉल्व करेंगे। आई होप ये दोनों क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो मैसेज कर सकते हैं। वीडियो यूजफुल लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next video में हम क्वेश्चन थ्री से स्टार्ट करेंगे।